दोस्तों नमस्कार, satta vimarsh में आपका स्वागत है। मैं प्रवीण कुमार। राजस्थान चुनाव में जीत सुनिश्चित करने के लिए कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और भारत जोड़ो यात्रा के नायक राहुल गांधी ने बड़ा फैसला लिया है। माना जा रहा है यह राहुल गांधी का मास्टरस्ट्रोक साबित हो सकता है। कहा जा रहा है कि बसपा सुप्रीमो बहन mayawati की स्ट्रेटजी से राहुल गांधी ने बीजेपी को मात देने का बड़ा एक्शन प्लान तैयार किया है। इसके तहत जो सबसे बड़ा फैसला लिया गया है वह है टिकटों का वितरण। राजस्थान में इस बार चुनाव से दो महीने पहले ही प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया जाएगा। कहें तो सितंबर के पहले सप्ताह में ही प्रत्याशियों के नाम तय किए जा सकते हैं। अभी तक कांग्रेस नामांकन के अंतिम दिन तक प्रत्याशी तय करती नजर आती है। हाल ही में कर्नाटक चुनाव में कांग्रेस ने कुछ सीटों पर इस तरह का प्रयोग किया था और इसका फायदा यह रहा कि प्रत्याशियों को अपने क्षेत्र में प्रचार करने का पूरा समय मिला, साथ ही नाराज नेताओं को मनाने का भी पर्याप्त मौका मिल गया था। इसी फॉर्मूले को अब राजस्थान में लागू करने का निर्णय राहुल गांधी ने लिया है। माना जा रहा है कि कांग्रेस आलाकमान के इस फैसले से पार्टी के युवा नेताओं को काफी फायदा मिलेगा, क्योंकि पिछले दिनों राहुल गांधी ने यह भी कहा था कि पचास फीसदी टिकट युवाओं को दिए जाएंगे। तो इस फॉर्मूले के हिसाब से राजस्थान में सौ टिकट युवा नेताओं को मिलने वाले हैं। अगर दो महीने पहले प्रत्याशियों के नाम तय हो जाते हैं तो इन सौ युवा नेताओं को प्रचार करने का पर्याप्त वक्त मिल जाएगा। और राजस्थान में यह फॉर्मूला कितना कारगर साबित होता है यह तो चुनाव के बाद ही पता चलेगा, लेकिन पार्टी के इस फैसले को राहुल गांधी का मास्टरस्ट्रोक माना जा रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। सत्ता और जन सरोकार की खबरों के लिए देखते रहिए satta vimarsh. नमस्कार।